छत्तीस नंबर पर है हम तुम्हारे हैं सनम, जो 2002 में आई थी। बजट था 12 करोड़, कलेक्शन था 13 करोड़ बावन लाख। इसे एवरेज का टैग मिला था। सैंतीस नंबर पर है देवदास, जो 2002 में आई थी। बजट था चौवालीस करोड़, कलेक्शन था अड़सठ करोड़ उन्नीस लाख। इसे हिट का टैग मिला था। अड़तीस नंबर पर है चलते चलते, जो 2003 में आई थी। बजट था 11 करोड़, कलेक्शन था 19 करोड़ 44 लाख। इसे हिट का टैग मिला था। उनतालीस नंबर पर है कल हो ना हो, जो 2003 में आई थी। बजट था 28 करोड़, कलेक्शन था 38 करोड़ 55 लाख। इसे हिट का टैग मिला था। 40 नंबर पर है ये लम्हे जुदाई के, जो 2004 में आई थी। बजट था 1 करोड़ 25 लाख, कलेक्शन था 86 लाख। इसे डिजास्टर का टैग मिला था। इकतालीस नंबर पर है मैं हूं ना, जो 2004 में आई थी। बजट था 25 करोड़, कलेक्शन था 36 करोड़ 20 लाख। इसे हिट का टैग मिला था। बयालीस नंबर पर है वीर जारा, जो 2004 में आई थी। बजट था 23 करोड़, कलेक्शन था 41 करोड़ 86 लाख। इसे सुपरहिट का टैग मिला था। तैतालीस नंबर पर है स्वदेश, जो 2004 में आई थी। बजट था 22 करोड़, कलेक्शन था 23 करोड़ 64 लाख। इसे फ्लॉप का टैग मिला था। चौवालीस नंबर पर है पहली, जो 2005 में आई थी। बजट था 14 करोड़, कलेक्शन था 18 करोड़ 49 लाख। इसे एवरेज का टैग मिला था। 45 नंबर पर है कभी अलविदा ना कहना, जो 2006 में आई थी। बजट था 48 करोड़, कलेक्शन था बासठ करोड़ बयासी लाख। इसे सेमी हिट का टैग मिला था। छियालीस नंबर पर है डॉन, जो 2006 में आई थी। बजट था 38 करोड़, कलेक्शन था 50 करोड़ 34 लाख। इसे हिट का टैग मिला था। सैतालीस नंबर पर है चक दे इंडिया, जो 2007 में आई थी। बजट था 22 करोड़, कलेक्शन था छियासठ करोड़ चौवन लाख। इसे सुपरहिट का टैग मिला था।
अड़तालीस नंबर पर है ओम शांति ओम, जो 2007 में आई थी। बजट था 40 करोड़, कलेक्शन था 109 करोड़ 78 लाख। इसे Blockbuster का टैग मिला था। उनचास नंबर पर है रब ने बना दी जोड़ी, जो 2008 में आई थी। बजट था उनतालीस करोड़, कलेक्शन था 116 करोड़ तिरासी लाख। इसे Blockbuster का टैग मिला था। पचास नंबर पर है बिल्लू, जो 2009 में आई थी। बजट था 27 करोड़, कलेक्शन था 31 करोड़ इक्यावन लाख। इसे फ्लॉप का टैग मिला था। इक्यावन नंबर पर है my name is Khan, जो 2010 में आई थी। बजट था पिचासी करोड़, कलेक्शन था निन्यानवे करोड़ अड़सठ लाख। इसे हिट का टैग मिला था। बावन नंबर पर है रावण, जो 2011 में आई थी। बजट था 130 करोड़, कलेक्शन था एक सौ तिरपन करोड़ पचानवे लाख। इसे हिट का टैग मिला था। तिरपन नंबर पर है डॉन टू, जो 2011 में आई थी। बजट था छिहत्तर करोड़, कलेक्शन था 143 करोड़ तिहत्तर लाख। इसे हिट का टैग मिला था। चौवन नंबर पर है जब तक है जान, जो 2012 में आई थी। बजट था अठहत्तर करोड़, कलेक्शन था एक सौ सैंतीस करोड़ तिरासी लाख। इसे हिट का टैग मिला था। पचपन नंबर पर है चेन्नई एक्सप्रेस, जो 2013 में आई थी। बजट था 115 करोड़, कलेक्शन था तीन सौ पचानवे करोड़ बानवे लाख। इसे Blockbuster का टैग मिला था। छप्पन नंबर पर है हैप्पी न्यू ईयर, जो 2014 में आई थी। बजट था 150 करोड़, कलेक्शन था 240 करोड़ तिरासी लाख। इसे सुपरहिट का टैग मिला था। सत्तावन नंबर पर है दिलवाले, जो 2015 में आई थी। बजट था एक सौ पैंसठ करोड़, कलेक्शन था एक सौ चौरानवे करोड़ इक्यासी लाख। इसे सेमी हिट का टैग मिला था। अट्ठावन नंबर पर है फैन, जो 2016 में आई थी। बजट था 120 करोड़, कलेक्शन था 116 करोड़ सत्तानवे लाख। इसे फ्लॉप का टैग मिला था। उनसठ नंबर पर है डियर जिंदगी, जो 2016 में आई थी। बजट था छियालीस करोड़, कलेक्शन था इक्यानवे करोड़ बानवे लाख। इसे सेमी हिट का टैग मिला था। सात नंबर पर है रईस, जो 2017 में आई थी। बजट था 127 करोड़, कलेक्शन था एक सौ छिहत्तर करोड़ चौसठ लाख। इसे सेमी हिट का टैग मिला था।
इकसठ नंबर पर है जब हैरी मेट सेजल, जो 2017 में आई थी। बजट था 119 करोड़, कलेक्शन था 80 करोड़ इक्यासी लाख। इसे फ्लॉप का टैग मिला था। बासठ नंबर पर है जीरो, जो 2018 में आई थी। बजट था 270 करोड़, कलेक्शन था एक सौ इक्यानवे करोड़ तैतालीस लाख। इसे डिजास्टर का टैग मिला था। तिरसठ नंबर पर है रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट, जो 2022 में आई थी। बजट था 7 करोड़, कलेक्शन था 40 करोड़ सत्तानवे लाख। इसे फ्लॉप का टैग मिला था। चौंसठ नंबर पर है लाल सिंह चड्ढा, जो 2022 में आई थी। बजट था 180 करोड़, कलेक्शन था 45 करोड़ सतासी लाख। इसे डिजास्टर का टैग मिला था। पैंसठ नंबर पर है ब्रह्मास्त्र पार्ट वन, जो 2022 में आई थी। बजट था 410 करोड़, कलेक्शन था 307 crore. Movie is still running in theatres. अब बात करते हैं शाहरुख की आने वाली फिल्मों के बारे में। एक नंबर पर है Pathaan, जो 2023 में रिलीज होगी। इस फिल्म का बजट 250 करोड़ है। दो नंबर पर है टाइगर थ्री, जो 2023 में रिलीज होगी। इस फिल्म का बजट 225 करोड़ है। तीन नंबर पर है जवान, जो 2023 में रिलीज होगी। इस फिल्म का बजट एक सौ पिचासी करोड़ है। चार नंबर पर है डंकी, जो 2023 में रिलीज होगी। इस फिल्म का बजट 120 करोड़ है।